अपने चैट जीबीडी को एक अच्छा सा प्रॉम्ट इसके लिए लिखके दिया और अच्छा सा प्रॉम्ट में मैंने क्या दिया मैंने पूरे एक्सप्रेस की फाइल दे दिया अपनी ठीक है ये पूरी एक्सप्रेस की फाइल मैंने इसको पकड़ा दी और मैंने इससे बोला ये बात मैंने का बई अबव बिट्वीन ये पांच एड़ रेट इस माई सॉक्ट आयो सर्वर सही है अजब निया यूजर कनेक्ट होता है तो मेरे बस कॉंसोल पर ये लिखा बाता है और मैं अब चाहूँ तो अगर सिर्फ इसको भेजना चाहता हूँ तो मैं कैसे बेजूँगा ठीक है सिर्फ इसको भेजना चाहरा हूँ अभी जो यूजर कनेक्ट हुआ ज़स्ट इसको भेजना चाहरा हूँ तो इसने मुझे बोला कि यार आप क्या करोगे आप जैसे एक बनाओगे variable आप जिसमें तमाम के तमाम जो connected users हैं connected sockets इसने नाम दिया उसको और इसने बोला है कि जब भी नए connection बनेगा न तो यहाँ जो आपको मिलती है चीज यहाँ जो चीज मिलती है वो user का object होता है जो user अभी connect हो है उसको आप क्या करा लोगे एक variable में store करा लोगे और जब आपको message भेजना होगा ना तो आप क्या करोगे आप उस user के instance के उपर दॉट इमिट वारोगे तो उस ही के बास जाएगा किसी और के बास नहीं जाएगा that's it सही है तो time अभी अभी हम क्या करते है अभी हम जो global object है ना हमारा socket आयोगा उसके उपर दॉट इमिट मारते हैं अब हम क्या करेंगे global object के उपर इमिट नहीं मारा करेंगे हम जैसे ही एक नया user connect होगा तो नया user connect होते वे मुझे पता लगता है ना कि इसके बाद token कौन सा है और इसकी email कौन सी है इसका underscore ID कौन सा है तो मैं क्या करूँगा कि उसके underscore ID को associate कर दूँगा इस ID के साथ underscore ID को इस ID के साथ associate कर दूँगा और जब भी मुझे real time notification भेजनी होगी तो मैं क्या करूँगा उस underscore ID के साथ जो ID associated है वो वाला object निकालके तो इस तरह क्या होगा कि हमारा जो सर्वर है सॉक्रिट आयोगा वो कम्क्लिटली सिक्योर हो जाएगा एक दूसरे के इवेंट्स कोई बंदा सुन नहीं पाएगा ठीक है अच्छा अब यह बताओ कि इसको इंप्लिमेंट कर लें 15 मिनिट लगेंगे होपफुली तो नहीं आदे गुंटा भी लग सकता है देखो असल में इसको इंप्लिमेंट मारना तो मसला नहीं है लेकिन इंप्लिमेंट मारने के पास वैरिफाय करना पड़ेगा वैरिफाय इस तरह करूंगा कि मैं 2-3 इवेंट 4-5 इवेंट अलग अलग लगाऊंगा और उसको चेक करूं मेरे पास बही एक यूजर है जो किया है abc.com है यह सही है एक ये यूजर है अच्छा मैं क्या करता हूँ इस यूजर से खड़ाओ के मैं जम्बो को मैसेज भेज रहा हूँ ठीक है जम्बो को मैसेज भेज रहा हूँ और इसके बदेखो ये मैसेज आ गया ठीक है ओपन की बटन पर मैंने कुछ लगाया है नहीं इसलिए ओपन का बटन नहीं चल रहा अच्छा तो यह ABC एड़रेट ABC मौजूद है इस वक्त अब यहां पर मैं कोई तीसरा अकाउंट लॉग इन कर लेता हूं उस पर भी इवेंट आ रहोगा देखना अब ताया है यहां पर मैं कोई तीसरा अकाउंट कर लेता हूं उस पर भी इवेंट आ रहोगा होगा अच्छा मैंने इसको लॉगाउट किया अब बताओ यार कौन सा अकाउंट है एड़्मिन वाला अकाउंट हमने बनाया था एक दफा एड़्मिन वाला === cables I有 स्यार्ट इस abc add gmail भी एक बनाया वा था मने, ठीक है, एक तो abc.abc है, चलो निया sign up मार लेते हैं, ठीक है, निया sign up मार लेते हैं, uncle john, सही है, uncle add john.com, ठीक है, 123456, 123456, ठीक है, निया user sign up मार लिया मने, ठीक है, login, uncle add john.com, 123456, ठीक है, ये uncle john इस वक्त लॉग इन हो गए हैं, ठीक है, रीफरेश करता हूँ, uncle john को सारी request ने, दिख रही हैं, अब uncle john जाते हैं, किस से बात करने जाते हैं, जम्बो से बात करने जाते हैं, ठीक है, ये uncle john किस से बात कर रहे हैं, जम्बो से बात कर रहे हैं, अच्छा, यहाँ पर मैं हूँ, abc, adthere, debisro.com, मैं भी किस से बात कर रहे हूँ, जम्बो से बात कर रहे हूँ, ठीक है, hi, जम्बो, ये मैंने hi, जम्बो बोला, इसका message सिर्फ किसके पास जाना चाहिए था, जम्बो के पास, लेकिन अभी ये message किसके पास जा रहे है, सब के पास जा र यहां पे जो जावा स्क्रिप्ट लगी वह उसमें लिस्निंग किसको कर रहे एंकल जॉआ। तो अब ही तो मैं चेंज नहीं कर पा रहा हैं से, कोड से, क्योंकि वो पता नीए किदर होगा, थोड़ा सा उस पर ये किसी से भी बात कर रहे हैं लेकिन सीन के आए कि ये इनकी जो लिस्निंग लगी वी है ये इनकी अपनी आईडी पे लगी वी है अब मैं क्या करने जा रहा हूँ कि अपनी आईडी की लिस्निंग हटाके हाट कोड़िड आईडी लगाने जा रहा हूँ अंकल जून की नहीं है जू़ कि उसकी है जंभो की है अच्छा जब मैलिस्निंग जंभो पर लगा दूंगा तो कोई भी बन्था मैसिज भेजे गा न जंभो को चाहिए वो अंकल जून हो चाहिए वो मैं हूं तो वो ही यह नजर आना शुरू हो जायेगा ठीक है आओ उसको hardcoded करें ठीक है मेरे जो chat.jsx है ना इस पर जाके मैंने जो बोला था ना कि लिस्निंग किस पर करो लिस्निंग करो यूजर की आईडी पर मैंने का नहीं अब यूजर की आईडी पर आप नहीं करोगे अब आप करोगे एक hardcoded आईडी की उपर जो के है यह किसकी आईडी है यह जमबो की आईडी है सही है अब जमबो को किया जाने वाला हर message सब को दिखेगा क्योंकि hardcoded बने कर दिया इसको अच्छा अब मैं क्या करता हूँ एक message मैं डालता हूँ जमबो को ठीक है मैंने का हाई जमबो एंटर तो ये मैसेज किसको भी दिख गिया अंगल जाउन को भी दिख गिया सही है ये किया जा सकता है न दिखो फरेंट एंट का कोट बड़े अराम से चेंज हो सकता है अभी मैं इंस्पेक्ट ऐलिमेंट करके कर सकता हूं लेकिन जरा सो इसमें मेहनत लगेगी अच्छा भी देख लेते हैं भी ठीक है इसका एक असान तरीका मुझे भी याद आगिया इसमें हम वो लगा सकते है न ब्रेक पॉइंट क्या होता है वो डीबगर होता है दीबगर ऐसे ही लगता है डीबगर यूज किया किसीने आज से बहले है जब मैं इस पेंज को रीफरेश करूए इस पेंजकर ये अंकल जॉन वाले इसकी ऊपर मैं उस वक मौजूद हूँ अच्रेण को साथ, अब ही क्या हूँ है? मैं रिफरेश करदेता हूं, मैं पेज को पाफ्रेश कर देता हूं. वो जो ब्रेक पॉइंट है ना अब यार उस ब्रेक पॉइंट सक मैं इसको ले के कैसे जाओंगे लेगे चलो खेर जाने की गोशिश करता है पेजेज अड़े यह तो पूरा वैसे खोल रहा है अचाँ यह आगना धेखो यह सीद़ा सीदह खुल गया। इसने पार्स वर्स किया होगा हाँ लेकिन सही है ना वह पार्स तो बिल्ड में करता हैं डेवलेबमेंट में थोड़ी करता है क्या वो पार्स नहीं बोलत है उसको क्या बोलता है अगलीließen अगली फाय तो बिल्ड करते वे करता है ने डिवेलपमेंट में तो अगली फाय नहीं करता हो अच्छा यह आ गया ना देखो न सारा यह मुझे नजर आ गया अब देखो यह लगावें नहीं यहां पर मैं इसको चेंज कर सकता हूं कोई मसला थोड़ी है यह मैंने लगा दी और जम्बो की आईडी अब देखो यह अंकल जॉन है क्या है यह जासूस हैं यह बाइट इफॉल्ट तो इस स्क्रीन पर आने पर जो लिस्निंग हो अईडी पे अईडी पर हुए थी ल्यादा होता किया आता है यह कोई भी बंदा अंकल जॉन को मेंसिज करता तो यहां दि दूबारा एक्जीक्यूट भी करना पड़ेगा, अब एक्जीक्यूट कैसे होगा, वैल ये पूरा component री रेंडर हो गया न, तो execution दूबारा करा दी, अब मैं क्या करता हूँ इदर से आके मैं ABC हूँ मेरा नाम ABC है मैं एक Jumbo को एक मैसेज डाल रहा हूँ Hi Jumbo How are you यह मैंने Jumbo को एक मैसेज डाला तो यह Uncle John के पास भी आ जाना चाहिए क्योंकि Uncle John अब listening कर रहे है इस वाले की नहीं आया यह क्या डिबरी बना के दे रहा है Changes to this file were not saved in file system अच्छा एक्चली I think ना यह जो मुझे सीदे सीदे folder दिखा रहा है यहाँ पर तो अभी वही आ रहा है code पूरा यह मतलब मैनिफाय हुआ वा code आ रहा है हाई यह आ गया ना देखो यह पूरा मिनिफाय हुआ है well यहाँ पर भी change करना कोई मुझे नहीं है और मुझे वो तो पता है ना मैं तो ctrl F मारूंगा socket dot करके connect लिखेगा और क्या लिखेगा socket dot करके connect लिखेगा इसके लावे वो थोड़ी लिख देगा well छोड़ो verification को पहले सीधा सीधा काम तो implement वारे हैं हुआ हुआ झाल झाल